अलो वीवर्स मैं हूँ आनंदूर आपका स्वागत है हमारे चानल पटना ब्लॉगर्स में और हर बार के तरफ फिर से मैं आपको एक बहुती बढ़िया बहुती सांदार से टॉपिक पे वीडियो बना करके दिखाने लेके जा रहा है और आज के हमारे वीडियो का टक्टल है कि बिहार के राजगीर में एक बहुती बढ़ा बहुती सांदार सा फिल्म सिटी बनने जा रहा है और इस फिल्म सिटी की क्या क्या खासियत है वहीं मैं आपको बताने लेके जा रहा है तो Film City बनाने के लिए राजगीर प्रखंड के ठेरा, मोरा और पिलखी गाउं में बिहार सरकार ने कुल 360 एकड भूमी का अधिग्रहन कर लिया है और 360 एकड भूमी का अधिग्रहन इसके लिए पहले ही किया जा चुका है और ये Film City नई तकनीक से लास होगी और इसका निर्मान जो है वो 360 एकड भूमी पे किया जाएगा और इस Film City में स्टूडियो के लावे होटल, डॉनमेटरी, आफिस सहीत कई सुविधाएं होंगी और इस पर जो है 1.500 कलोर रुपे खर्च होने की संभावना है कला संस्कृती एवं युवा विभाग ने सुटिंग की दृष्टी से बिहार में इस Film City को चिन्हित किया है और ये नालंदा के नजदिक होने के कारण नालंदा के थिशासिक स्थलो और नेचर सफारी के नजदिक होने के कारण बहुत ही बड़िया जगह है जहां पें Film City बनाने के लिए सरकार के दोरा approval दिया दा चुका है और काम सुरू होने वाला है और जल्दी ही 3-4 साल के भीतर 2026-2027 तक ये Film City बनने की उमीद है बीच में Film City बनने का काम लुक चुका था लेकिन फिर से काम सुरू हो गया है और बहुत ही से इसका काम चल रहा है और मुझे उमीद है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मतलब 2026-2027 तक ये पुरा का पुरा Film City बन करके त्यार हो जाएगा और वो दिन दूर नहीं जब बिहार में भी जो है Film City होगी और भोजपूरी कलाकारों और भोजपूरी फिल्मों के लिए ये किसी हैवन से कम नहीं होगा यहां कई रह सारी भोजपूरी फिल्मों के सुटिंग की सभी सुविदा सभी फसलिटीज अभेलेबल होगी और यहीं ख़बर है जिसको कि मैं आपको इस वीडियो के तो दिखाने लेकर चाहरा है आपको अगर वीडियो चलिगी तो प्लीज वीडियो को लाइक ना नहीं बूलेंगे और वीडियो को अपने फ्रिंस को शेयर भी कर देंगे और चैन को सब्स्राइब कर देंगे ताकि हम आपको यूँ ही आजए ने टॉपिक्स पर उडियो बना कर दिखाते रहें और आपको बिहार के सबी अपडेट्स भी देते रहें